नमस्कार खबर अभी तक में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ ठाकुर अमंदीप सिंग इस बुलिटिन की शुक्रात करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर से जो कि चंडिगर से आ रही है आपको बता दें कि हर्याना में अब जो बीजेवी के परदेश बीजेवी मीड परभारी होंगे वो उमेश अगरवाल होंगे जी हां गुरुग्राम से विधायक है उमेश अगरवाल बड़ा एलान किया गया है सुभाश बराला की तरफ से और साथ ही दायत्व भी सौंप दिया कया है परदेश अध्यक्स सुभाश बराला ने सौंपा बीजेवी मीडिय प्रभारी को दाइत्व उनका पत्भार जो है दाइत्व जो है उनको जिम्मेदारियां दे दी गई है राजीव जैन की मीडिया सलाहकार नियुक्त उनने के बाद से रिक्त पड़ा था ये स्थान खाली पड़ा था स्थान और सीमन होलाल खटर की मीडिया सलाहकार है रिव्डिया। प्रभारी का दाइत्व उमेश अगरवाल अच्छे से संभाल सकते हैं। जिसको लेकर के सुभाज बराला ने दाइत्व आपको दिया है। आपके भी कि गुरुग्राम से विधाएक हैं उमेश अगरवाल। और एक बीजेपी की अगर बात की जाये राचनित बीजेपी की तरफ से उनको प्रदेश मीडिया प्रभारी निक्त किया गया है ऐसे में कुछ नई चुनातियां होंगी कुछ नई जिमेदारियां होंगी और कुछ नई अफसर भी होंगी ना सिर्फ अपने लिए बलकि पार्टी के लिए और प्रदेश के लिए कुछ अच्छ का लेकिन फिल्हाल बड़ी खबर यह है कि उमेश अगरवाल जो है अब वो परदेश मीडिया प्रभारी होंगे बीजेपी की तरफ से सुभाष बराला जो की परदेश अध्यक्ष हैं उन्होंने यह दाइत्व अब उमेश अगरवाल की कंधों पर डारा है उनके नाम का एला परदेश जिए जो हैं वो मीडिया चलहाकार थे जब उन्होंने चोड़ा उसके बास के खाली पड़ा था और जो राजीव जैन है फिलाए मनोहला छक्टर के वो मीडिया सलहाकार इस वक्त हैं उसके बास से यह जो स्थान था वो इरिक्त पड़ा था गुरु ग्रावां च जनुराक्त बक्षी और फरीदवाद से भी एक निया दाइत्वर दिया गया है पार्टी की तरफ से उमेश एकरवाल गुरुगराम से विधायक हैं नई जिम्मेदारी उनको मिल गई है नई चुनावतिया उनके सामने होंगी क्योंकि देखा जाए तो लोग सबाद चुनाव भी आने वाले हैं विधान सबाद चुनाव भी आने वाले हैं और मीडिया प्रभारी का जो काम होता है वो कैसे करेंगे क्या कुछ रणमीती रहेगी पार्टी को लेकर ये देखने वाली बात होगी क्या चाहिए लोगी आने वाले हैं ये रहें वाले हैंट